अगर आप silver micro में शॉर्ट टर्म के लिए trading करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करना चाहिए, कहां पर सेलिंग करना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 12 सितंबर 2023, time हो रहा है रात के बारह बज के तीन मिनट और आज दिन है Tuesday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी silver micro की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे trading की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी trading में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत हानिकारक हो सकता है। आज बात करेंगे silver micro की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है कट trading प्राइस का। Silver micro जिसका कट प्राइस अभी चल रहा है लगभग बहत्तर हजार चौंतीस रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है seventy eight thousand five hundred rupees और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है sixty seven thousand six hundred fifty rupees. Fundamental view की बात की जाए तो घटती बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड और सप्लाई, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव और न्यूज, इन सारी बातों का असर silver micro के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट 71,631 रुपीस, दूसरा सपोर्ट 70,640 रुपीस और तीसरा सपोर्ट उनहत्तर हजार पाँच सौ चौरासी रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है। पहला रेजिस्टेंस 72,543 रुपीस, दूसरा रेजिस्टेंस 73,528 रुपीस और तीसरा रेजिस्टेंस चौहत्तर हजार पाँच सौ बारह रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है।
इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। वेरी लॉन्ग टर्म यानी मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। शॉर्ट टर्म यानी डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क 403 रुपीस और रिवॉर्ड 509 रुपए के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस 72,034 रुपीस से 403 रुपए नीचे यानी इकहत्तर हजार छह सौ इकतीस रुपए के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा 72,543 रुपीस। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा तिहत्तर हजार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा इकहत्तर हजार चार सौ बावन रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत हानिकारक हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से 30% क्वांटिटी 71,631 रुपीस के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप 70,640 रुपीस के आसपास 30% क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, trading अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क 509 रुपीस का दिख रहा है और रिवॉर्ड 403 के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस 72,034 रुपीस से 509 रुपये ऊपर यानी 72,543 रुपीस के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा 71,631 रुपीस। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा सत्तर हजार छह सौ चालीस रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा बहत्तर हजार सात सौ पच्चीस रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत हानिकारक हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से 30% क्वांटिटी 72,543 रुपीस के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप 73,528 रुपीस के आसपास 30 प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। अभी के लिए ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। बाय ऑन डिप्स करके चले, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में 72,543 रुपीस और 73,528 रुपीस के टारगेट देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, आपके लिए एक जरूरी डिस्क्लेमर है। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही और गलत की समझदारी जरूर रखे और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे। अपनी trading में बैक टेस्टिंग या पेपर trading जरूर करे, उसके बाद ही trading करे। और फ्रेंड्स, आप अपनी नॉलेज के लिए कुछ चैनल है उन पर जाकर उनकी वीडियो देख सकते हो, जैसे कि Gaurav Sethia's online commodity classes, gold silver forecasting, stock market charcha, investors और wealth creation, Sahaj info, sure shot formula, smart trading academy, R V S strategy, gold price today news, market investment, gold I Q, investing with Yash, share market charts indication, Intellisys investment and trading commodity. इन सारे चैनल पर विजिट कर सकते हो और उनके trading analysis समझकर अपनी trading को परफेक्ट बना सकते हो और अपना सक्सेस रेशियो बढ़ा सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स, आपको स्ट्रिक्ट एडवाइस रहेगी, आप किसी पर ब्लाइंडली विश्वास ना करें, फिर चाहे हम हो या कोई और हो। फ्रेंड्स, पहले सीखिए और समझिए और लगातार प्रैक्टिस करें, पेपर trading करें। जब आपको लगे है हाँ मैं कर सकता हूँ, तभी trading करनी चाहिए। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आप।